जय हिंद प्यारी स्टूडेंटों, मेरा नाम है देवा पटेल और आपका स्वागत है Deva Sir Classes में। दोस्तों, यदि आप क्लास 12वीं के छात्र हैं और बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आपने सामान्य हिंदी ले रखा है चाहे हिंदी ले रखा है, कोई टेंशन नहीं है, ये दोनों के लिए वीडियो है मेरे भाई। देखिए, bahuviklpiy prashn सेम सेम आता है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि आपके पेपर में 10 नंबर के bahuviklpiy prashn आते हैं, 10 नंबर का एमसीक्यू क्वेश्चन आता है। और दोस्तों, यदि आप आज के वीडियो देख लेते हैं और आज की इस वीडियो में बताए गए 110 एमसीक्यू क्वेश्चन को आप कंप्लीट कर लेते हैं तो मेरा 100% का वादा है कि इससे बाहर आपके एग्जाम में देखने के लिए नहीं मिलेगा मेरे भाई। देखिए मेरे भाई, यदि आप 90% प्लस पाना चाहते हैं तो हमसे जुड़ना ही होगा और मेरी गारंटी है यदि आपका 90% नहीं आया तो आप जो कहोगे तो करने के लिए मैं तैयार हूं, ठीक है। तो मेरी गारंटी के साथ, मेरे विश्वास के साथ आप मेरे साथ बने रहिए और हमारी इस सीरीज को आप ज्वाइन करते रहिए। हम बिल्कुल आपको फ्री में पढ़ाते हैं, एक रुपया भी चार्ज हम नहीं लेते हैं, ठीक है। चलिए, स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं है क्वेश्चनों को, क्योंकि ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, पूरा पीडीएफ दे दूंगा, एक साथ दसों क्वेश्चन का पीडीएफ दे दूंगा आपको। क्या करना है आपको, टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना है, बस वहां से इसको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। चलिए, आपको समय को बचाते हुए यहां पर स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन हमारे सामने है कि 84 वैष्णव की वार्ता के लेखक हैं। आपके सामने ऑप्शन है, थोड़ा इसका कलर मैं चेंज करना चाहता हूं तो कलर मैं यहां पर चेंज कर देता हूं। तो 84 वैष्णव की वार्ता के लेखक कौन है भैया? विठलनाथ है, गोकुलनाथ है, नवादास है या चतुर्भुज दास हैं? तो भैया मैं आपको बता दूं कि जो 84 वैष्णव की वार्ता के लेखक हैं वो आपके गोकुलनाथ हैं। देखिए, इसमें कई ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनका आंसर आपको मालूम होगा, और यदि आपने 110 क्वेश्चन में से मात्र 50 क्वेश्चन का भी यदि आपने सही से आंसर दे दिया ना, तो समझो यार तुम गजब छात्र हो, तुम्हारा 90% तो कहीं गया ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे बाहर कुछ आएगा ही नहीं, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। चलिए, दूसरा क्वेश्चन है कि आनंद कादम्बरी के संपादक थे, या इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीका से पूछ देगा कि आनंद कादम्बरी के संपादक हैं, बस थे बोल दे या हैं बोल दे। तो भैया आनंद कादम्बरी के संपादक थे भी और हैं भी, कौन है भैया? तो वो है आपके बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, ठीक है। चौथा ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने आ गया और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हम 10वीं से पढ़ते आ रहे हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। आपको शायद थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा, बाबू गुलाब राय की आत्मकथा है। ऑप्शन है कुछ आप बीती कुछ जग बीती, ऑप्शन है दूसरा मेरा जीवन प्रवाह, तीसरा है अपनी खबर और चौथा ऑप्शन है मेरी असफलता है। तो चौथा ऑप्शन इसे इसका राइट हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। यदि आप मान जाओ 50 से कम क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो तो घबराने की जरूरत नहीं है। देखिए कोई भी पैदा होता है तो सीख के सीख के पैदा नहीं होता भैया, धीरे धीरे सीखना पड़ता है आपको। तो लगे रहिए लाजवाब तरीके से, रुकना नहीं है। कदम इतना तेज बढ़ाओ कि समय भी कहे भैया हमसे तेज तो तुम चल रहे हो, ये होना चाहिए जुनून, ठीक है। 80% का सपना है तो 90% की तरह तैयारी करो, ठीक है। मैं ज्यादा तैयारी करने की कोशिश करो और तैयारी कराने में मेरा हेल्प पूरा रहेगा, जो चीज का आप हेल्प मांगेंगे वो हम देंगे, ठीक है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन है कि राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना है। ऑप्शन आपके सामने भाग्यवती, नचिकेतोपाख्यान, राजभोज का सपना और प्रेम सागर। तो देखिए राजा यहां पर ऑप्शन में इसमें राजा है तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। छोटी छोटी चीजों से आप याद कर सकते हो इन क्वेश्चनों को, ठीक है। रट्टा मारोगे तो नहीं, बस ऐसे ही पॉइंट ढूंढो, जैसे इसमें भी राजा है तो ऑप्शन में भी जहां राजा दिखेगा उसको हम राइट कर देंगे, इस तरह याद होता है भैया, ठीक है। चलिए मृत्यु भूमि के लेखक हैं तो भैया वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन 2022 में पूछा गया ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है। छह नंबर है खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना है अथवा खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना मानी जाती है। ये क्वेश्चन को दो तरीके से पूछ सकता है। देखिए क्वेश्चन को पूछने का तरीका वो बदल सकता है, लेकिन क्वेश्चन में और आंसर में कोई डिफरेंट नहीं रहेगा, आपका आंसर वही होगा, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा गोरा बादल की कथा, ठीक है। चलिए सात नंबर है क्वेश्चन, सौ अजान एक सुजान के लेखक हैं और ऑप्शन आपके सामने है भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्रा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध या बालकृष्ण भट्ट। तो सौ सुजान एक उजान के लेखक आपके बालकृष्ण भट्ट हो जाएंगे। चार नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आठ नंबर है ब्राह्मण पत्रिका प्रकाशित हुई। ऑप्शन है द्विवेदी युग में, छयवाद युग में, भारतेंदु युग में या यहां पर बालकृष्ण भट्ट क्यों लिख दिया भैया, ठीक है। टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक, मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट नहीं होगा, यहाँ पर कोई युग होना चाहिए। तो मैं इसका राइट ऑप्शन बता दूं तो तीसरा हो जाएगा भारतेंदु युग में ब्राह्मण पत्रिका प्रकाशित हुई थी। ब्राह्मण पत्रिका के भैया संपादक कौन है? प्रताप नारायण मिश्र हैं। याद रखिएगा ये क्वेश्चन आगे जरूर आएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नौ नंबर है कि अपनी खबर पुस्तक की विधा है। एक आपको ट्रिक बताता हूं, यदि कोई रचना देके यदि उसकी विधा पूछे और उस रचना में अपनी हो, अपना हो, तो जब ये शब्द आए, अपना आ जाए या अपनी आ जाए, तो समझ जाने कि वो आत्मकथा है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन चौथा हो जाएगा, आत्मकथा। ठीक है, चलिए यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर लेना भाई, क्योंकि वीडियो को लाइक करने में आपका एक रुपया लगता नहीं है, लेकिन मेरा दिल गदगद हो जाता है, दिल खुश हो जाता है। मैं यही सोचता हूं चलो यार कोई तो मुझसे प्यार करने वाला है, मेरे छात्र हैं, और मैं भगवान से हमेशा प्रार्थना करता हूं कि जो छात्र, आप कहीं से भी पढ़ो कोई मतलब नहीं है, जो छात्र मेहनत कर रहा है भगवान उसके लायक उसको नंबर जरूर देना। ठीक है, चलो अब भगवान आपके साथ हैं, आपके साथ कोई भी अन्याय नहीं होगा। ठीक है, चलिए 10 नंबर क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम डायरी है। हिंदी के प्रथम डायरी है तो हिंदी की प्रथम डायरी नरदेव शास्त्री की जेल डायरी है, इसका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। चलिए इनको क्या करना है, नोटबुक में अच्छे से एकदम बढ़िया साफ सुथरे से ऑप्शन नहीं लिखना है, ठीक है, आपको अपने कॉपी में क्वेश्चन लिखिए और डायरेक्ट आंसर लिखिए, और इसको आपको डेली एक एक बार देख लेना है, बस देख लोगे दिमाग में सेट रहेगा। और एक और मैं बहुविकल्पी का वीडियो लेके आऊंगा, उसमें इसमें तो गद्य का बता रहा हूं, उसमें काव्य का बताऊंगा। उसके बाद आपका 10 नंबर मेरे भाई कहीं नहीं गया, ये मेरी गारंटी है। 10 नंबर, ये 10 नंबर अगर इधर से नहीं आया तो तुम जिधर कहोगे जाने के लिए उधर में चला जाऊंगा। ठीक है, विश्वास एक बहुत बड़ी चीज होती है मेरे भाई, और विश्वास तुम मेरे पे किए हो तो मेरा फर्ज बनता है कि आपका विश्वास मैं ना तोड़ूं। अगर मैं आपका विश्वास तोड़ा तो मुझे भगवान भी माफ नहीं करेगा। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। हम्म, यहां पर 11 नंबर एक क्वेश्चन है, अमेरिका का मस्त योगी वाल्ट हिटमैन निबंध है, किसका है मेरे भाई? ऑप्शन आपका हरिशंकर परसाई का, राय कृष्णदास का, सरदार पूर्ण सिंह का या प्रोजी सुंदर रेड्डी का। तो इसका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, सरदार पूर्ण सिंह का। चलिए 12 नंबर क्वेश्चन है कि जयशंकर प्रसाद की कृति है, जयशंकर प्रसाद की कृति दुर्वास सेमिनी है, जो कि हम बा-, 10वीं से पढ़ते आ रहे हैं। ये कौन से विधा की है? तो ये नाटक विधा की है, तो आप लोग इसको थोड़ा याद रखिएगा। ठीक है, चलिए 13 नंबर है, श्री चंद्रावली नामक नाटक के रचयिता आपके कौन है, ये आपको बताना है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिए 14 नंबर है, आलोचनात्मक कृति साहित्य सहचर के लेखक है। जब भी साहित्य सहचर आ जाए, साहित्य आ जाए शुरू में, तो समझ जाना कि वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है। तो क-, आ, एक मिनट, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की रचना है, राइट ऑप्शन आपका दूसरा हो जाएगा। क्लियर है मेरे भाई? चलिए ये अब सोचो यार, मेरे फोन से, मेरे पास तो कोई लैपटॉप है नहीं, कोई पीसी तो है नहीं कि मैं टप टप टाइप करके आपको ये पीडीएफ बना दूं। ये मैं अपने हाथों से, ये मोबाइल से टाइप किया हूं मेरे भाई। आप सोचो फोन से, वो भी हिंदी में टाइप करने में कितना मेहनत लगता है। इस मेहनत के लिए कुछ नहीं चाहिए आपसे, एक रुपया नहीं चाहिए, बस प्यार करते रहो। ठीक है, मैं झूठ क्यों बोलूं भाई, आपका फीस तो यूट्यूब मुझे दे देता है। ठीक है, आप फ्री में नहीं पढ़ते हो, आपका फीस यूट्यूब मुझे दे देता है, तो आप ये भर में मत रहना। ठीक है, चलिए माधुरी पत्रिका किस युग से संबंधित है? तो माधुरी पत्रिका जो है भैया वो द्विवेदी युग से संबंधित है। क्लियर है? चलिए आगे देख लीजिए। एकांकी सम्राट कहा जाता है तो एकांकी सम्राट राजकुमार वर्मा को कहा जाता है। ठीक है, चलिए याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये वाला तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी भी आई टिक लगा लो क्योंकि मॉडल पेपर में भी ये क्वेश्चन आया है। आवारा मसीहा गद्य विधा की रचना है, तो यहाँ पर गद्य विधा बताना यानी कि विधा बताना है, तो ये जीवनी है। चौथा ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। और आवारा मसीहा के रचनाकार की बात करें तो वो आपके विष्णु प्रभाकर हो जाएंगे, याद रखिएगा। यहाँ पर तो लिख नहीं पाऊंगा, आप लोग विष्णु प्रभाकर लिख लीजिएगा। और ये क्वेश्चन तो आगे आना ही आना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं। चलो, रानी केतकी की कहानी के लेखक के ईसा उल्ला खा, उल्ला नहीं ईसा अल्लाह खा है। ठीक है, मैं इसको ईसा, इसका अल्लाह का उल्ला पढ़ता हूं। ठीक है, अगर किसी को बुरा लगा तो माफ कीजिएगा कि हाँ पढ़ लेता हूं, क्या कहूं, छोड़ो। ठीक है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है विचार प्रवाह। ठीक है, आवारा मसीहा आपके विष्णु प्रभाकर की है, टट की खोज उपाध्याय जी की है, और दस द्वार के सोपन तक, ये तो मुझे भी नहीं मालूम है। चलो आगे बढ़ो। नागरिक पंचायणी सभा के संस्थापक हैं तो कौन है भैया? यहाँ पर है श्याम सुंदर दास, इसके राइट ऑप्शन हो जाएंगे श्याम सुंदर दास। चलिए इक्कीस है सरस्वती के प्रथम संपादक। अब यहां पर थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, सरस्वती के अगर प्रथम संपादक अगर आपसे पूछे तो आप लोग श्याम सुंदर दास पर टिक लगाइएगा, और प्रथम ना रहे और श्याम सुंदर दास भी ऑप्शन में ना रहे तो आपको महावीर प्रसाद द्विवेदी लगाना है। तो सरस्वती के प्रथम संपादक कौन हो जाएंगे? महावीर प्रसाद द्विवेदी नहीं, श्याम सुंदर दास। क्लियर है? चलिए 22 नंबर है क्वेश्चन कि निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना कहानी है? तो यहां पर पुरस्कार जो है ये क्या है भैया? ये कहानी है। ठीक है, निम्नलिखित में से प्रोजी सुंदर रेड्डी की रचना है, प्रोजी सुंदर रेड्डी की रचना है या नहीं, सॉरी रचना नहीं है, मेरे, मैंने मिस्टेक कर दिया पढ़ने में, और यही मिस्टेक आप पेपर में करते हो कभी-कभी। पेपर में बोलेगा नहीं है और आप गलती से पढ़ लोगे है। जैसे अभी मैंने पढ़ा कि निम्नलिखित में से प्रोजी सुंदर रेड्डी की रचना है, जबकि यहां पर था नहीं है। तो आपको क्वेश्चन को थोड़ा ध्यानपूर्वक पढ़ने की कोशिश करना है। ठीक है, ये नहीं कि ये तो आता है सर, ये सब आता है, ज्यादा ओवर स्मार्ट बनोगे तो पछताना ही पड़ेगा। स्मार्ट बनो लेकिन ओवर नहीं, ठीक है, ओवर स्मार्ट ओवर बनना नहीं है, स्मार्ट बनना है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? नहीं है, ये बताना है आपको। तो यहां पर मैं आपको बता दूं कि हिंदी साहित्य की भूमिका, ये जो है ये क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन प्रोजी सुंदर रेड्डी की नहीं है, क्योंकि ये तीनों तो हैं भैया, इतना तो हम जानते हैं, वैचारिक शोधारोध है। चलिए 24 नंबर है, आवारा मसीहा का रचनाकार कौन है? लो आ गया वो क्वेश्चन, आवारा मसीहा अभी बताया विष्णु प्रभाकर, तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन इसका बिल्कुल ही राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए 25 नंबर क्वेश्चन को थोड़ा देख लीजिए, इसको थोड़ा हम छोटा कर देते हैं जिससे आपको दिखे। चलिए, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित कौन सी पत्रिका थी अथवा आचार्य महावीर महावीर द्वारा संपादित पत्रिका है? ये दो दो प्रकार से क्वेश्चन पूछ देगा, तो भैया सरस्वती है। क्लियर है? चलो, मेरी असफलता है, इसको थोड़ा आप जूमिंग कर देते हैं, इधर आ जा भाई। मेरी असफलता है किस विधा की रचना है? तो मेरी असफलता है जो है मेरी आ गया, देखो अपना आ जाए, अपनी आ जाए, मेरा आ जाए, मेरी आ जाए, आत्मकथा का है, इसका चार नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अंबपाली किस विधा की रचना है? अंबपाली की बात कर ले तो ये नाटक विधा की रचना है। ठीक है, चलिए सिंगार रस मंडल के रचनाकार हैं, सिंगार रस मंडन के रचनाकार जो हैं वो आपके विठल विठलनाथ हैं। ठीक है, चलिए विठल, यहाँ पर गलती हो गया क्या, ये ठा नहीं रहेगा, नहीं ट नहीं रहेगा, सॉरी ट नहीं रहेगा, विठल नाथ होता है। ठीक है, चलिए कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर की रचना नहीं है, आकाश के तारे हैं, भूले बिसरे चेहरे भी हैं, माटी हो गई सोना ये भी है। मुक्ति बोध जो है वो यहाँ पर विष्णु प्रभा की रचना, सॉरी कन्हैया लाल मिश्र की रचना नहीं है, तो इसका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। तीस नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का आलोचनात्मक ग्रंथ है, तो वो हो जाएगा आपका साहित्य का मरमर। चलिए ये राइट ऑप्शन है, आप थोड़ा इसको देख लेते हैं। बालकृष्ण भट्ट द्वारा संपादित पत्रिका भी बताया भैया हिंदी प्रदीप, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही। दूसरा सामने किस विधा की रचना है? जयशंकर प्रसाद की नाटक है। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से, इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा, निम्नलिखित में से भारतेंदु युगीन गद्य लेखक हैं अथवा भारतेंदु युगीन के लेखक हैं। भारतेंदु युग के लेखक हैं आप पूछा गया, लेकिन देखिए क्वेश्चन को भुला घुमा दिया है, योगिन को, योग को योगिन कह दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रताप नारायण आपका मिश्र हो जाएंगे। ठीक है, चलिए पंडित दीनदयाल उपाध्याय की कृति है, थोड़ा इसको हम जूमिंग करेंगे क्योंकि आपको अच्छा से दिख सके, उतना भी जूमिंग नहीं, हाँ इतना काफी है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय की कृति है, तो यहां पर अगर हम बात कर ले इसकी राइट ऑप्शन की तो चौथा हो जाएगा वैचारिक शोध और बोध जो है ये आपके दीनदयाल उपाध्याय की कृति नहीं है। ठीक है, हम ही बोले यार इसमें वैचारिक शोध और बोध तो आ, उनकी रचना है, प्रोजी सुंदर रेड्डी की है। ठीक है, तो ये इनकी नहीं है, क्वेश्चन ही हम गलत पढ़ रहे हैं। अगिन की उड़ान पुस्तक के लेखक कौन है बताइए, कमेंट करके बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत आसान है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा हमें छोटा करना पड़ेगा, तो हम इसको थोड़ा छोटा करेंगे। रूपक रहस्य के लेखक कौन है अथवा रूपक रहस्य किसकी रचना है? देखिए आपसे दोनों तरीके से क्वेश्चन कर सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों का राइट ऑप्शन आपका एक ही होगा, जो कि पहला होगा श्याम सुंदर दास। चलिए आगे बढ़ ले, आगे हमारा क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, बद्री नारायण चौधरी प्रेमगंध द्वारा संपादित पत्रिका कौन है? तो वही है आनंद, अरे कहाँ चला गया भैया, इतना तेजी में मत जाओ, आनंद कंदामनी है। ठीक है, चलिए इसका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। सरस्वती के श्याम सुंदर दास हैं, प्रथा किसके हैं ये आपको बताना है, हिंदी प्रदीप किसके ये आपको बताना है, दोनों का आंसर आपको कमेंट करके बताना है।
अंधेर नगरी के रचनाकार कौन है? अंधेर नगरी के रचनाकार आपके यहाँ पर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, ठीक है। चलिए आगे देख लिया जाए। शेखर एक जीवनी के लेखक कौन है? तो अज्ञा, ये तो सबको मालूम होना चाहिए, चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। निम्न में से ब्राह्मण पत्रिका के संपादक कौन है? या इसी इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछ देगा कि ब्राह्मण पत्र के संपादक हैं, तो आपको बताना है ब्राह्मण के जो हैं वो आपके कहाँ गए प्रताप नारायण मिश्र हैं, इसका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए इनमें से कौन नाटक नहीं है बताना है आपको। राजमुकुट तो नाटक है मेरे भैया, ये तो हम जानते हैं। गुरुध्वज भी नाटक है भैया, ये भी हम जानते हैं, ठीक है। अपना अपना भाग्य ये जो है ये नाटक नहीं है, ये कहानी विधा की रचना है, इसलिए इसका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बयालीस नंबर है, इसको थोड़ा आप जूमिंग कर लिया जाए। <clears throat> डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका है, तो यहाँ पर मर्यादा ये डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका है, ठीक है। मैं बता दूं चारों का क्या संपादक कौन है? सरस्वती के श्याम सुंदर दास हैं, धर्मयुग के धर्म भारती हैं, हंस के आपके प्रेमचंद्र हैं। याद रखिएगा हंस के संपादक प्रेमचंद्र बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से जीवनी है, जीवनी बताना है। नीर का निर्माण फिर आत्मकथा है, आवारा मसीहा जीवनी है, इसका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चंद्रधर शर्मा गुलेरी द्वारा संपादित पत्रिका है, तो यहाँ पर देखिए हिंदी प्रदीप तो हमारा बालकृष्ण भट्ट जी का है, तो भैया चंद्रधर शर्मा जी का ये नहीं है, हाँ ठीक है। हंस जो है ये हमारा प्रेमचंद्र जी का, अभी आपको बताया। ब्राह्मण प्रताप नारायण मिश्र का है, तो समालोचक जो हुआ वो आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी का हुआ, ठीक है। देखिए कभी क्या अभी क्या होता है ना कि यदि किसी क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं मालूम होता है तो उसमें ऑप्शन ऐसे ऐसे आ जाते हैं कि उसमें से तीन ऑप्शन का आंसर आपको मालूम रहेगा और एक का नहीं मालूम रहता है। जैसे इस क्वेश्चन में हुआ, मुझे खुद नहीं मालूम है कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी के कौन से पत्र के संपादक थे, लेकिन ये तीनों का मुझे आंसर मालूम था, तो मैं समझ गया भैया कि ये बचा तो यही आंसर है। तो कभी-कभी आपके साथ भी एग्जाम में हो सकता है ये बात, तो ज्यादा से ज्यादा याद करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। गोदान किस विधा की रचना है? गोदान उपन्यास विधा की रचना है प्रेमचंद्र का। ये भी कोई क्वेश्चन है क्या भैया? ये तो आप भी कर सकते हो। निम्नलिखित में कौन सी रचना नाटक है? जीवन कर्ण, संगत गुप्त जो है वो नाटक है, ये जयशंकर प्रसाद की है, ये आपको याद होना चाहिए। पर्दा कहानी के लेखक कौन है? तो यशपाल जी हैं भैया, चौथा ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। जयशंकर प्रसाद किसके लेखक हैं? देखिए कुटज के लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। <coughs> सॉरी, अजात शत्रु के लेखक जो हैं वो जयशंकर प्रसाद हैं, ठीक है। चलिए उनचास है गबन के लेखक गदन, गबन, कर्मभूमि, ये सब के लेखक आपके प्रेमचंद्र जी हैं। ये सब क्या है भैया? तो ये सब का सब उपन्यास है, ठीक है। चलिए पंडित लल्लू लाल की रचना कौन सी है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए बन जाता है क्योंकि इस बार जो आपके यूपी बोर्ड ने मॉडल पेपर जारी किया है उसमें भी ये क्वेश्चन है। तो प्रेम सागर के रचना, रचनाकार या लेखक बोले लल्लू लाल जी हैं। चलिए आगे देख लीजिए, नगरी पंचाणी सभा के संस्थापक कौन किस युग में हुई? तो भारतेंदु युग में हुई। हाँ भैया, क्योंकि नगरी पंचाणी सभा के संस्थापक जो थे वो थे आपके आ, श्याम सुंदर दास जी थे, और श्याम सुंदर दास जी थे वो भैया वो किस युग के थे? भारतेंदु युग के। प्रेम सागर के रचनाकार हैं, अभी हमने आया था क्वेश्चन सदल मिश्र जी हैं। चलिए, धूम कक्कड़ शास्त्र के रचनाकार कौन है बताइए कमेंट करके। इसका राइट ऑप्शन पहला हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन, और ये क्वेश्चन थोड़ा हमको डेंजर लगता है। चलिए चौवन नंबर है कुटज, थोड़ा इसको छोटा कर देते हैं। कुटज के रचयिता कौन है, अथवा इसी क्वेश्चन को बोल देगा कुटज निबंध के लेखक हैं। ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी ही सही होंगे। ऑप्शन क्या पढ़ने की जरूरत है, ये सिंपल सिंपल क्वेश्चनों का ऑप्शन मत पढ़ा, पढ़ा करो यार, वीडियो लंबी होती है। पचपन नंबर क्वेश्चन है श्याम सुंदर दास का जन्म काल है, बताइए कमेंट करके, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अठारह सौ पचहत्तर, मेरा कहना मानो ना तो तुम्हारे सिलेबस में जितने भी आपके लेखक है, जो आपके बुक में लेखक है, जैसे वासुदेव शरण अग्रवाल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रोजी सुंदर रेड्डी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, इन सबके आप जन्म तिथि और मरण तिथि यानी कि मृत्यु, ये दोनों तिथि याद कर दो। कौन जानता भैया, जो पेपर बनाएगा उसका कहीं दिमाग घुमा तो पूछ देगा वासुदेव शरण अग्रवाल का मृत्यु कब हुआ था। बस ये सब क्वेश्चन होते हैं भैया। तो हमें अगर 90 परसेंट लाना है तो हमें चारों तरफ से हर तरीका से पढ़ना होगा। छप्पन है अष्टयाम के रचनाकार हैं, तो अष्टयाम के रचनाकार आपके मेरे अंदाज से हो जाएंगे नाभादास, ठीक है, तीसरा सही हो जाएगा। क्रमभूमि अभी बताया, गबन, गोदान, रंगभूमि, क्रमभूमि सब प्रेमचंद्र की है और सब का सब उपन्यास है। पहला ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। अंठावन है मेरी जीवन यात्रा किस लेखक की आत्मकथा है, तो राहुल सांकृत्यायन जी का है ये, ठीक है, और ये यात्रा वृत्त की विधा का है। चलिए, अरे बाप रे, ये तो बहुत बड़ा है, इसको तो थोड़ा ज्यादा ही छोटा करना पड़ेगा। हाँ, हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक कौन है? अब बताओ, बालकृष्ण भट्ट हैं, ठीक है, तो इसका तो ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, बालकृष्ण भट्ट पर यहाँ पर टिक्का लगा दो। चलो आगे देख लिया जाए, इसको थोड़ा जूमिंग करना पड़ेगा। यही तो है भैया मोबाइल से वीडियो बनाने में, सपोर्ट करो यार तुम लोग कि जल्द से जल्द हम एक पीसी ले लें, <laughs> उसके बाद एक डिजिटल बोर्ड लगवा लें, एक स्टूडियो बनवा लें, सब कुछ करा लें, ठीक है। मजाक कर रहा हूँ भाई, सीरियस मत लेना। द्विवेदी युग के साहित्यकार कौन है? डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी हैं, भगवती चरण वर्मा है, यशपाल हैं या भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं। देखिए द्विवेदी युग की यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं द्विवेदी युग के आपके यहाँ पर डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी हैं। ए भैया ये तो भारतेंदु युग के हैं ना? नहीं नहीं, मेरे से मिस्टेक है, द्विवेदी युग के हैं। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, जो बताऊंगा सही बताऊंगा, कोई भी गलत आंसर मैं नहीं बताऊंगा। हाँ थोड़ा बहुत क्या होता है हमारे दिमाग से भी उतर जाता है तो सोचना पड़ता है। अब ये मत सोचना कि सर को नहीं आ रहा कुछ भी टिक लगवा दिए, नहीं, आप कहीं से भी देख लेना उसका राइट आंसर वही होगा, कभी गलत मैं नहीं बता सकता हूं। हाँ कभी कभी क्या होता है, कभी मिस्टेक हो जाता है, लेकिन हमेशा मिस्टेक नहीं होता है, ठीक है। चिंतामणि किस विधा की रचना है? चिंतामणि जो है वो निबंध विधा की रचना है और ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की है, ठीक है। चलिए, आधुनिक हिंदी नाटक के लेखक हैं, आधुनिक हिंदी नाटक के लेखक आपके डॉक्टर नगेंद्र जी हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, पतितों के देश में किस साहित्यकार की रचना है? पतितों के देश में किस साहित्यकार की रचना है? तो ये जो है भैया ये आपके रामवृक्ष बेनापुरी जी की है, बेनापुरी जी, ठीक है। चलिए, पूरी खाने का मन कर गया। निम्नलिखित में से कौन जीवनी है? निम्नलिखित में से कौन जीवनी है? तो जीवनी बतानी है तो भैया अतीत का चाल चित्र तो जीवनी नहीं है। चिंतामणि अभी हमने देखा ये निबंध है। आवारा मसीहा जीवनी है, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। पैंसठ नंबर है, डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा संपादित पत्रिका है, ठीक है। डॉक्टर, तो अभी रुको मैं बताता हूं। धर्म युग के धर्म भारती, हंस के प्रेमचंद्र सरस्वती के श्याम सुंदर दास, मर्यादा के डॉक्टर संपूर्णानंद जी हैं। क्लियर। चलिए, भारतेंदु के सहयोगी लेखक हैं, भारतेंदु के सहयोगी लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट जी हैं। हाँ एक मिनट, बालकृष्ण भट्ट जी हैं, इसका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा मेरा भाई। चलिए, चिंतामणि के रचनाकार कौन है? अभी बताया आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, दूसरा ऑप्शन सही। दीपदान किस, दीपदान नामक रचना है, नाटक है, भेंटवार्ता है, लघु कथा है या एकांकी है? तो मेरे अंदाज से दीपदान एकांकी है। हाँ, क्योंकि दीपदान जो है वो राजकुमार वर्मा की रचना है और राजकुमार वर्मा किसके सम्राट हैं? एकांकी के सम्राट हैं। चलिए, स्वामी दयानंद सरस्वती की रचना है, स्वामी दयानंद सरस्वती की रचना है भूदान योग, भोर का तारा, सत्यार्थी प्रकाश या भारत भारती। तो भैया सत्यार्थी प्रकाश जो है वो स्वामी दयानंद सरस्वती की रचना है। हिंदी के प्रथम मौलिक उपन्यास है, तो हिंदी के प्रथम मौलिक उपन्यास परीक्षा गुरु है और इसके जो लेखक हैं वो श्री निवास दास जी हैं। याद रखिएगा, कॉपी में लिख लीजिए कि परीक्षा गुरु जो है वो प्रथम मौलिक उपन्यास है और इसके लेखक श्रीनिवास दास जी हैं। आलोक पर्व विधा है, आलोक पर्व जो विधा है ये किस विधा की रचना है ये आपको बतानी है। तो भैया आलोक पर्व जो है वो निबंध विधा की रचना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 2023 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, कान खोल के सुन लीजिए, तो इसको तो आपको छोड़ना नहीं है। जो 2023 में पूछा गया, 2022 में पूछा गया, 2019 में पूछा गया, इन क्वेश्चनों को बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करनी है, इनको किसी तरह आपको दिमाग में अपने अंदर समेटनी है।
बहत्तर नंबर है वासुदेव शरण अग्रवाल का रचयिता है। अरे भैया ये क्या हो गया, रचनाकार है, ये होना चाहिए यहाँ पर, रचयिता है। हाँ चाहे रचयिता यानी क्या, जो रचना करता है उसे रचयिता कहते हैं। तो यहाँ पर बताना है कि किस रचना का रचयिता वासुदेव शरण अग्रवाल जी हैं। कल्प वृक्ष के, लो भैया पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, कल्प वृक्ष के 72 का पहला ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। विचार और वितर्क के लेखक हैं, विचार और वितर्क के लेखक आपके तीसरा हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। आपको पीछे का थोड़ा कुछ बैकग्राउंड में आवाज आ रहा होगा तो उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा, होता है क्योंकि हम भी घर में रहते हैं और हमारा भी एक परिवार है तो उसमें होता है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को छोटा करना पड़ेगा। चलिए, आरोहण प्रमुख स्वामी जी के साथ मेरा आध्यात्मिक सफर कृति के रचनाकार हैं। मेरे अंदाज से इसका राइट होंगे आपके अब्दुल कलाम, क्योंकि ये बहुत बड़े हैं, पहुंचे हुए इंसान हैं, पहुंचे हुए इंसान थे, अब तो है नहीं, सॉरी। राष्ट्र के स्वरूप के लेखक हैं, ये भी बताना पड़ेगा क्या? इसके आंसर हम बिल्कुल नहीं बताएंगे, इसके आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। ये जिसको मालूम नहीं है चुल्लू भर पानी में क्या करो, आगे तुम बताओ। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में किस विभागाध्यक्ष के बाद रामचंद्र शुक्ल हिंदी विभाग के अध्यक्ष हुए? यानी कि रामचंद्र शुक्ल से हिंदी विभाग के अध्यक्ष से पहले कौन था, ये बताना है। तो भैया श्याम सुंदर दास जी थे, और कौन होंगे। चलिए, काका काले, काका कालेलकर का नाम किस विधा के लेखक के रूप में प्रसिद्ध है? तो वो है निबंध, संस्मरण, आत्मकथा, डायरी। तो इसका राइट ऑप्शन मैं आपको बता दूं निबंध में। चलिए आगे देख लीजिए, अठहत्तर नंबर, इसको थोड़ा जूमिंग करना पड़ेगा, एक मिनट। अठहत्तर में हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस सन में पद्मभूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया? और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा सन उन्नीस सौ सत्तावन, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए 79 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जीवनी है। देखो बार बार क्वेश्चन आ रहा है क्योंकि इंपॉर्टेंट है जीवनी वाला। तो यहां पर देखिए बे, ये क्या है भैया, बसेरे से दूर, ठीक है, बसेरे से दूर, तो ये तो नहीं होगा मेरे अंदाज से। आनंद दास का पोथा, ये तो उपन्यास है। कलम की सिपाही जीवनी है और इसके रचनाकार अमृत राय जी हैं, तो आपको याद रखना है अमृत राय, पूरा तो नहीं लिखा पाएगा, याद रखिएगा। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, इसको अस्सी नंबर क्वेश्चन है कि छायावादोत्तर युग का प्रारंभ माना जाता है, या इसी क्वेश्चन को पूछ देगा कि बताइए भैया छायावादोत्तर युग का काल, तो इसका आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तीस यू से, ठीक है। चलिए, अरे यावर रहेगा याद के लेखक हैं, अरे यावर रहेगा याद के लेखक हैं आज्ञा, ठीक है। चलिए, कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी के ठोक ठोक के कहता हूं कि है। हिंदी काव्य धारा नहीं है। इसका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए सही रास्ते पर जो अभी तक टिका हुआ है इस वीडियो में, सैल्यूट है आपको। और मेरी गारंटी है कि जिस तरह तुम मेहनत कर रहे हो, जिस तरह तुम दम लगा के बैठे हो, जिस तरह तुम दम लगा के पढ़ाई कर रहे हो, तुम अपने नाम रोशन, नाम रोशन तो करोगे ही, अपने माता पिता का नाम भी रोशन करोगे। और मैं ये ठोक के कहता हूं मेरे भाई कि तुम लाजवाब लड़के हो, तुम सबसे हट के स्टूडेंट हो, तुमको एक बार फिर से सैल्यूट करता हूं मैं, ठीक है। आदिकाल की रचना नहीं है, आदिकाल की रचना गोरा बादल की कथा नहीं है, क्योंकि ये खड़ी बोली गद्य की रचना है, ठीक है, याद रखना है। ये सब छोटे-छोटे क्वेश्चन है जो कि आपको याद होनी चाहिए, और ये सिर्फ आपके बोर्ड एग्जाम में ही काम नहीं करेंगी मेरे भाई, जब आप कंपटीशन एग्जाम दोगे ना तो उन सब में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आप कभी अपने भैया लोग से पूछना जो कंपटीशन एग्जाम दिए हों, ठीक है, उनको मालूम होगा। हिंदी कहानी एक नई दिशा की ओर मुड़ी, ये क्या है? हिंदी कहानी एक नई दिशा की ओर मुड़ी, और यहाँ पर 1900 से 1910, 1920, 1935, हाँ यहाँ पर आपको बताना है कि हिंदी कहानी एक नई दिशा की ओर कब मुड़ी, तो आपका तीसरा ऑप्शन हो जाएगा 1920 से, ठीक है। चलिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनंत समर्थ निबंधकार हैं, इसका राइट ऑप्शन चौथा हो जाएगा, डॉक्टर नगेंद्र जी हैं। कहाँ चले गए? यहाँ पर चौथा है। उपन्यास विधा की रचना है, उपन्यास विधा की रचना है, तो इसका राइट ऑप्शन मेरे अंदाज से दू, हाँ दूसरा है, नीर का निर्माण, फिर ये तो आत्मकथा है, हाँ ये दूसरा है, ये भी ये ये तो नीर का निर्माण आत्मकथा, कलम की सिपाही जो है ये आपका क्या है, जीवनी है। राष्ट्र के स्वरूप के रचनाकार है, आप बताओ, फिर से वही आ गया वासुदेव शरण अग्रवाल। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, पता नहीं इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट कैसे लोग बना दिए, बोर्ड वाले कैसे बना दिए, क्योंकि ये क्वेश्चन सबसे आसान है और यही क्वेश्चन बार बार रिपीट करके देते हैं। बताओ यार, कर्मभूमि रचना है, कर्मभूमि रचना है किसकी है? मैंने आपको कई बार बताया आज की इस वीडियो में, गबन से लेकर गोदान से लेकर कर्मभूमि से लेकर रंगभूमि तक प्रेमचंद्र की रचना है और सब के सब उपन्यास हैं, तो इसका राइट ऑप्शन पहला हो जाएगा, ठीक है। क्या बोलूं के याद करूं आत्मकथा है हरिवंश राय बच्चन जी के, और ये मेरे फेवरेट लेखक हैं, इनको भैया मैं बहुत मानता हूं, हरिवंश राय बच्चन जी को, ठीक है। चलिए, पंडित लल्लू लाल उपाध्याय नेतृत्व थे, बताइए, बताना आपको फोर्ट विलियम कॉलेज में, ठीक है। चलिए, विशेष्य विस, विस्मसोधम निम्नलिखित में से है, बताना है किस विधा की है, कहानी, उपन्यास, नाटक, निबंध। भैया इतना हार्ड नाम है कि नाटक तो हो ही नहीं सकता है, तो ये जो हो सकता है मेरे अंदाज से ये हाँ अरे भैया ये नाटक है क्या? क्योंकि कहानी तो नहीं है। इसका आंसर आप लोग देख लेना इस क्वेश्चन का, आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर। ये क्वेश्चन बहुत फेमस क्वेश्चन है भैया और इसका मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है, होता है कभी कभी। कहानी उपन्यास नहीं है, नाटक नहीं, विस्मस, ये नाटक है भाई, हंड्रेड परसेंट नाटक है, लिख लो नाटक है, ये नाटक है, ठीक है, कभी कभी दिमाग से उतर जाता है। नचिकेतोपाख्यान के लेखक हैं लल्लू लाल हैं, और कौन होंगे, ठीक है, नहीं नहीं लल्लू लाल नहीं है, सदल मिश्र हैं, क्या क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है। चलिए माफ कीजिएगा, बहुत लंबा वीडियो बना रहा हूं इसलिए थोड़ा बहुत होता है मिस्टेक, नींद लग रही है वीडियो बनाते बनाते, लेकिन क्या कर सकते हैं, आपकी एग्जाम है, मेरी तैयारी है। जीवनी विधा की रचना है आवारा मसीहा, जीवनी विधा की रचना है और इसके लेखक का नाम आपको कई बार बताया है, आपको अब कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए, द्विवेदी युग का नामकरण हुआ महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर हुआ, ये याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। परीक्षा गुरु की रचना विधा है तो वो उपन्यास है, ये प्रथम मौलिक उपन्यास है, आपको मैंने बताया था, इसके लेखक लेखक का नाम भी बताया था, क्या है, श्रीनिवास दास है। चलिए, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निम्न में से किस विधा में मुख्यतः रचनाएं नहीं की है? तो भैया नाटक उन्होंने कभी नहीं लिखा है, नहीं, वो नाटक से नफरत करते थे, ठीक है। चलिए, गिरती दीवारें के रचनाकार, गिरती दीवारें के रचनाकार आपको उपेंद्र नाथ अशक है, अशक, ये पहला आजा माजा सटकली है, ठीक है। चलो, प्रजाहित से ही समाचार पत्र का संपादन किया, बताइए कमेंट करके, ठोक के बताइए, जो बता देगा समझ जाऊंगा, जलवा है उसका, राजा लक्ष्मण सिंह है भैया, ठीक है। चलिए, छायावादोत्तर युग के गद्य लेखक हैं, बताइए कमेंट करके, छायावादोत्तर युग के गद्य लेखक हैं, ये हैं वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है। चलिए, सौ नंबर क्वेश्चन होते ही आपको लाइक ठोक देना है और प्यारा सा कमेंट करके बताना है कि आज की वीडियो आपको कैसा लगा, और मस्त लगा, बवाल लगा, शानदार लगा कि क्या लगा, ये आपको कमेंट करके बताना है। और लास्ट में, लास्ट तक अगर अभी तक तो बने रह गए तो मैं समझ गया भैया लास्ट तक तो तुम जरूर जाओगे। और भैया फिर से एक बार सैल्यूट है आपको, क्योंकि सौ क्वेश्चन को याद करने में मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुविकल्पीय प्रश्न है और एक एक लाइन का, एक एक लाइन का क्या, एक एक दो दो शब्द का तो आंसर है। और अभी जो तुम मेहनत कर रहे हो ना, इसका रंग और इसका फल तुमको रिजल्ट के दिन देखने के लिए मिलेगा। इतने तुम खुश रहोगे ना, इतने तुम खुश रहोगे भैया पूछो मत, ठीक है। चलो, अभी तुम थोड़ा मेहनत कर रहे हो, पसीना बहा रहे हो, तो उस दिन तुम रसगुल्ले की पसीना बहाओगे, ठीक है। और यदि अभी तुम अपने पसीनों को सुखा रहे हो, बाहर आने नहीं दे रहे हो, मेहनत नहीं कर रहे हो, हवा नहीं, हवा से खोज रहे हो, तो भैया रिजल्ट के दिन तुम्हारी पसीना लिखने, पसीना निकलने वाली है और तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे गार्जियन के भी निकलेगी, देख लेना तुम। तो अभी जो मेहनत करेगा, मात्र दो महीने तो, तो आपके पास समय है मेरे भाई, दो या डेढ़ महीने ही मानो, यदि इसमें जम के नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे, ठीक है। तो पढ़ना तो एकदम इंपॉर्टेंट है। सन उन्नीस सौ सत्तावन में पद्मभूषण में अलंकृत हुए, ये आपको कमेंट करके बताना है आंसर। आ, मेरे जैसे कई बच्चों को मालूम भी नहीं होगा, मैं बता देता हूं, क्योंकि यार देखो वही क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूं जो आपको मालूम हो, जो नहीं है वो मैं बता दूं, आप याद कर लो। तो भैया पद्मभूषण एक ही आदमी को मिला था, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को। चलिए इसको छोटा करते हैं। डॉक्टर संपूर्णानंद को मंगला प्रसाद पुरस्कार प्राप्त हुआ, ये बताना है किस पर, तो चिरदी, अरे यार ये ओपन, ये बार बार फोन पे क्लिक करते करते ना क्या बताऊं फोन का दासा क्या हो गया। तो चिद्रिला, चिद्रिलास पर हुआ, ये मंगल प्रसाद पुरस्कार मिला था संपूर्णानंद जी को, ठीक है। बेकन विचार माला अनुदित ग्रंथ है, ऑप्शन आपके सामने है, तो राहुल सांकृत्यायन का है भैया, इसको क्या पढ़ना ऑप्शन, ठीक है। चलिए कन्यादान निबंध के लेखक हैं, इसको थोड़ा जूमिंग करते हैं एक बार, एक मिनट, हाँ कन्यादान निबंध, अरे रुको, कन्यादान निबंध के लेखक हैं, बताइए कमेंट करके। चौथा ऑप्शन को ठोक डालिए, सरदार पूर्ण सिंह है, ठीक है। चलिए विधा के दृष्टि से वोल्गा से गंगा है, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठोक के बताइए, कमेंट करके बताइए, दूसरा कहानी संग्रह, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा आप जूम आउट कर लेते हैं। आगे का सन्नाटा शीर्ष लेख उनके किस निबंध संग्रह के संग्रह में संकलित हैं, आपको बताना है इसका राइट ऑप्शन। तो इसका राइट ऑप्शन तो ये दोनों तो नहीं हो सकते हैं, सब रंग और सब कुछ राग, ये इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मेरे भाई। चलिए आगे इसको थोड़ा जूमिंग करते हैं। हिंदी साहित्य के बेगज्ञ के आधार स्तंभ हैं, ये रुको यार, ये बार बार स्तंभ है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तीसरा हरिशंकर परसाई, ठीक है। चलिए खलील जिब्रान के डी मैडमैन कृति का पगला नाम से हिंदी में अनुवाद किया है, किसने किया? तो राय कृष्ण दास ने किया, और कौन करेगा, इन्हीं का काम था हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेट करना, इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट करना। साहित्य का श्रेय और प्रिय निबंध संग्रह है, किसकी है भैया? ये है जैनेन्द्र कुमार की है, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और ये वाला हटा के बस इतना भी पूछ सकता है, तो याद रखिएगा। चलिए बाणभट्ट की आत्मकथा की विधा है, बाणभट्ट की आत्मकथा किसी, पहले बताइए बाणभट्ट किसकी रचना है? तो भैया हजारी प्रसाद द्विवेदी की क्या है बताइए। अब आत्मकथा या उपन्यास है? तो उपन्यास है, ये कौन नहीं बता सकता। ये लास्ट क्वेश्चन है यहां पर 110, इनमें से कहानी है राजमुकुट, गरुड़ ध्वज, अपना अपना भाग्य जो है वो कहानी है, मैंने आपको पहले ही बताया था, ठीक है, याद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलने वाला है, और किस चीज का, तो अब मिलेगा आपको काव्य का। अभी तो हमने गद्य का देख लिया, अब हम काव्य का देखेंगे, जिसमें आपका जैसा काव्य में आपको मैं कितना क्वेश्चन बताऊंगा वो मैं बता दूं आपको, तो उसमें भी आपको मैं सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन ही बताऊंगा, ज्यादा नहीं बताऊंगा। टोटल दो सौ अढ़ाई सौ क्वेश्चन कंप्लीट कीजिए, बवाल मचाइए। देखिए क्या होता है, बहुकल्पी इतना पढ़ना पड़ेगा मेरे भाई, क्या कर सकते हैं, बहुकल्पीय कहां से आ जाएगा किसी को भी मालूम नहीं है, किसी को भी फिक्स नहीं है, ठीक है। तो बहुकल्पीय पर थोड़ा ज्यादा ध्यान देना पड़ता है, थोड़ा ज्यादा मेहनत करना पड़ता है। लेकिन और जो हमारे अपन का जो बड़े बड़े क्वेश्चन है 10 नंबर के हैं, इन पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है हमें, ठीक है। आज की वीडियो आपको कैसा लगा ये आपको कमेंट करके बताना है, और लाइक यदि आपने नहीं किया तो लाइक तो कर ही दीजिए, क्योंकि लाइक के बिना कुछ होता कहाँ है। मेरा निगाह हमेशा वहीं पे रहता है कि भैया देखता हूं कल कितने बच्चे ने लाइक किया है, ठीक है। और यदि अब ये तो नहीं कहना पड़ेगा मुझे शायद कि चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि तुम समझ ही गए हो कि ये चैनल आप लोगों के लिए कितना मेहनत कर रहा है और ये चैनल आपको 90% प्लस दिला के रहेगा। तो दोस्तों आज की यह वीडियो, मिलते हैं कल, और कल एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें जाने की इजाजत दीजिए, और आप लोग बढ़िया से पढ़िए, बढ़िया से रहिए। तब तक के लिए नमस्कार।